नमस्कार, मैं दीक्षा सिंह, Boldsky में आपका स्वागत है। बॉलीवुड गलियारों में इन दिनों शादियों का सीजन चल रहा है। अभी कुछ दिन पहले जहां नेहा कक्कड़ और रोहनप्रीत सिंह ने शादी करके हर किसी को सरप्राइज दिया था, तो वहीं अब एक्ट्रेस Kajal Aggarwal और गौतम किचलू की शादी की तस्वीरें भी काफी सामने आई हैं। बता दें कि Kajal Aggarwal अपने शादी के हर फंक्शन में बेहद ही खूबसूरत नजर आई। बात करें Kajal Aggarwal के रिसेप्शन लुक की, तो ये काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट था और ये काजल पर खूब फब भी रहा था। Kajal Aggarwal ने अपने रिसेप्शन के लिए गोल्डन जड़ाऊ लहंगा और चोली को चुना था, जिस पर माइक्रो डिजाइनिंग के साथ हाथ की कढ़ाई का भी काम शामिल था। काजल ने अपने इस लुक को दुपट्टा फ्री रखा था। बता दें, सिर्फ काजल ही नहीं बल्कि बॉलीवुड की कई ऐसी एक्ट्रेसेस हैं जिन्होंने अपने रिसेप्शन लुक के लिए गोल्डन कलर को चुना है। अनुष्का शर्मा, बॉलीवुड की सबसे सुंदर दुल्हनों में से एक अनुष्का शर्मा का ब्राइडल अवतार से लेकर रिसेप्शन लुक सब कुछ एकदम क्लासी था। अपने मुंबई में हुए रिसेप्शन पे अनुष्का शर्मा ने डिजाइनर सब्यसाची का डिजाइन किया हुआ जड़ाऊ गोल्डन लहंगा पहना था, जिसमें वो बला की खूबसूरत लग रही थी। deepika पादुकोण, deepika और रणवीर की शादी उन शादियों में से है जिसकी चर्चा आज तक होती है। अपने बेंगलोर रिसेप्शन के लिए deepika पादुकोण ने अपनी मां की पारंपरिक गोल्ड ब्रोकेट साड़ी को पहना था, जिसे एक्ट्रेस ने सब्यसाची मुखर्जी के डिजाइन किए हुए फुल स्लीव वाले आइवरी ब्लाउज के साथ टीम अप किया था। Isha Ambani, दुनिया की सबसे अमीर हस्तियों में शुमार मुकेश अंबानी की बेटी Isha Ambani ने साल 2018 में अजय पीरामल के बेटे आनंद पीरामल से शादी की। बता दें कि Isha Ambani की वेडिंग के हर फंक्शन पे सभी की नज़रें उनके आउटफिट पर थीं। Isha Ambani ने अपने रिसेप्शन पार्टी के लिए गोल्डन कलर का लहंगा चुना था। अपनी शादी के दिन जहां ईशा ने अबू जानी संदीप खोसला का डिजाइन किया हुआ लहंगा पहना, तो वहीं रिसेप्शन के लिए ईशा ने Italian fashion label Maison Valentino का डिजाइन किया हुआ गोल्डन लहंगा पहना था। इस लहंगे की खास बात थी कि इस पर सोने और चांदी के फ्लोरल मोटिफ्स को उकेरा गया था, जो बेहद ही खूबसूरत लग रहे थे। आपको इन सेलेब्स का ये लुक कैसे लगे हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।